इनका तो कुछ समझ में ही नहीं आता क्या चल रहा है। ये कभी हाँ और कभी ना चलता है इनका। मतलब अभी कुछ दिन पहले देवेंद्र यादव जी, कांग्रेस पार्टी, इनके साथ मिलकर सातों सीट लड़े हैं। अब देवेंद्र यादव जी ही बोल रहे हैं कि जनता ने उनको हरा दिया, तो आपको भी तो साथ में हराया। मतलब सातों सीट पर आप लोग साथ में लड़े हैं। और ये इनका रिश्ता जो है इसको कहा जा सकता है इट्स कॉम्प्लिकेटेड। मतलब पंजाब में तो पूर्ण तरीके से तलाक है, दिल्ली में निकाह था अब तलाक हो गया है, हरियाणा में कभी निकाह करने जाते हैं कभी तलाक हो जाता है। तो समझ में नहीं आता ये कहना क्या चाहते हैं। परंतु एक बात स्पष्ट है कि arvind kejriwal जो ये रेजिग्नेशन का ड्रामा कर रहे थे, इसको कांग्रेस भी ड्रामा और नौटंकी मानती है। वैसे ये रेजिग्नेशन था ही नहीं, इसको कहते हैं रीडेजिग्नेशन, क्योंकि अभी arvind kejriwal रीडेजिग्नेट हुए हैं। वो पहले डी ज्योर सीएम थे, अब डिफैक्टो सीएम बने हैं। वो पहले जेल के अंदर से सीएम थे, फिर बेल के बाहर बेल लेकर सीएम बने, अब वो प्रॉक्सी सीएम की तरह काम करवाएंगे। आतिशी जी को प्रॉक्सी सीएम बनाया गया है, आतिशी जी को दिल्ली का मनमोहन सिंह बनाया गया है। ये मैं नहीं कह रहा, ये सौरभ भारद्वाज जी नहीं कहा है कि ये तो भरत की तरह खड़ाऊ रखकर चलेंगी, कुछ दिनों तक चलेंगी, फिर कुर्सी तो arvind kejriwal की, ये उन्हीं के नेता कह रहे हैं। तो मतलब पहले जेल वाला सीएम, फिर बेल वाला सीएम, अब डमी या प्रॉक्सी सीएम, ये मेरे शब्द नहीं है। पर सवाल ये पैदा होता है कि चेहरा बदलने से चरित्र बदलेगा क्या? चरित्र नहीं बदलेगा। और इसीलिए आज कांग्रेस भी इस चरित्र पर हमला कर रही है, कांग्रेस भी इनको भ्रष्टाचारी बता रही है। सवाल यह है कि आतिशी जी के खुद के विभाग में बड़े-बड़े घोटाले हुए हैं। एजुकेशन देख लो तो वहां पर शिक्षा और क्लासरूम घोटाला हुआ है। एजुकेशन की हालत क्या है दिल्ली हाईकोर्ट ने बताया है। पीडब्ल्यूडी में शीश महल घोटाला हमने देखा है, हमने देखा है कि किस प्रकार से बाकी निर्माण कार्य में भी घोटाला हुआ है। जल विभाग में दिल्ली जल बोर्ड का घोटाला हुआ है, वहां पर कैसे बच्चे हमारे डूब के मर गए, दिल्ली कैसे जलमग्न हो गई वो भी हमने देखा है। शराब घोटाले में उनकी तो खुद की भागीदारी है, क्योंकि विजय नायर उन्हीं को रिपोर्ट करते थे और गोवा की इंचार्ज थी। आज एक और बात स्पष्ट है कि दिल्ली को मनमोहन सिंह तो मिला ही है नया, पर अब आज से पार्ट टू, ड्रामा पार्ट टू शुरू होने वाला है, जहां पर अब arvind kejriwal जी फिर से वो मफलर लगाकर, फिर से वो पुराना वाला लुक लगाकर, वो थोड़ी सी ढीली ढाली शर्ट वर्ट पहनकर अब वो बोलेंगे कि मैं ये शीश महल छोड़ रहा हूँ। फिर आतिशी जी बोलेंगी नहीं नहीं सर आप ही को रहना है। फिर बोलेंगे नहीं नहीं मैं तो छोड़ रहा हूँ, मैं झुग्गियों में जा रहा हूँ, मैं ब्लू वैगनार में जा रहा हूँ। फिर ये सब जो है ये आज से इसका शुरुआत होने वाला है। ये मुझे उन्हीं के लोगों ने मैसेज करके बताया है कि ये पार्ट टू सीरीज शुरू होने वाली है। दिल्ली की जनता पर इतना जो है बोझ ना डाले ये लोग, ये ड्रामा वामा बंद करें। अन्ना हजारे ने बता दिया है कि कैसे इन्होंने सब कुछ जो विचार लेकर चले थे, आज वो लालू के साथ बैठे हैं, भ्रष्टाचारियों के साथ बैठे हैं, और आज तो कांग्रेस जिनको ये भ्रष्टाचारी कहते थे वही उनको भ्रष्टाचारी कह रही है। तो कृपया करके ये जो धारावाहिक है इसको बंद करें और दिल्ली वासियों के लिए क्या काम होगा इसके ऊपर कुछ आतिशी जी चिंतन करें, मुझे लगता है वो बेहतर होगा।